नमस्कार मित्रों, आज मैं क्रिश्चियन ब्लूप्रिंट का दूसरा भाग आ, लेने वाला हूँ। हमने पहले भाग में, अगर आपको याद होगा, पहले भाग में मैंने बताया था कि किस प्रकार से एक अटूट संबंध एक मसीह परिवार में होना है। यदि यहोवा घर को न बनाए तो उसके बनाने वाला व्यर्थ होगा। और आजकल हम अपने परिवार में देख रहे हैं कि हर परिवार के कुछ कुछ सदस्य, कुछ लोग, मैं सब परिवार की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत अच्छे मसीह परिवार भी हैं, लेकिन कहीं कहीं पर मसीह परिवार में एक प्रकार की दरार पड़ी हुई है। पति अलग है, पत्नी अलग है, बच्चे अलग हैं, और परमेश्वर का का उनका कोई संबंध नहीं रहा परमेश्वर के साथ। तो उसी के बारे में मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ। हमने देखा पहले एपिसोड में किस प्रकार से पति पत्नी एक हैं परमेश्वर की दृष्टि में, क्योंकि परमेश्वर जिसको परमेश्वर ने जोड़ा है उसको मनुष्य अलग न करे। और हमने ये भी देखा कि किस प्रकार से पति पत्नी का सिर है और पति का सिर प्रभु यीशु मसीह है, और किस प्रकार से पत्नी पति को समर्पित करे हर प्रकार से, और किस प्रकार से, और हमने ये भी देखा कि पति को भी अपने पत्नी से अपने देह के समान प्रेम रखना है। तो ये बात हुई थोड़ा सा पिछले एपिसोड में जो बात किया। हम आगे बढ़ेंगे। जब ये एपिसोड आगे बढ़ता है, पति पत्नी का संबंध, प्यार वाला संबंध, प्रभु में आगे बढ़ते हैं, प्रभु को प्यार करते हैं। फिर बाद में हम देखते हैं परमेश्वर उनको गिफ्ट के रूप में आ, आ, उनको बच्चे देते हैं, हैं? और आ, ये बच्चे परमेश्वर की ओर से क्या है? गिफ्ट है। जो भी बालक, लड़के लड़कियां परमेश्वर हमें देते हैं, ये परमेश्वर की ओर से क्या है? गिफ्ट है। और जब परमेश्वर ऐसे दान गिफ्ट के रूप में हमें देता है तो बहुत ज़रूरी है कि हम पति पत्नी या माँ बाप अपने बच्चों के साथ जैसा परमेश्वर चाहता है वैसा व्यवहार करें। उनको हम परमेश्वर की प्रेम में, परमेश्वर के मूल्यांकन में उनको बढ़ाते रहें। मैं आपके सामने कुछ पदों को यहाँ पर रखूँगा। मैं चाहता हूँ इस बात को आपके सामने रखूं। इफिसियों की पत्री उसका छठवां अध्याय और चार पद। इफिसियों उसका छठवां अध्याय चार पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, और हे बच्चे वालों, अब बच्चे वालों का मतलब है माँ बाप। मैं भी एक बाप हूँ, मेरी पत्नी माँ है, हमारी भी एक बेटी है। सो हे बच्चे वालों, अपने बच्चों को गुस्सा ना दिलाओ, रिस ना दिलाओ, परंतु प्रभु की शिक्षा और चेतावनी देते हुए उनका पालन पोषण करो।
यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर आपको बच्चे एक दान के रूप में देता है, दे, परमेश्वर देते हैं। और इसलिए हमारी ये ज़िम्मेदारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम उनकी देखभाल करें हर प्रकार से। अब कुलुसियों में भी ये बात हम पढ़ते हैं, कुलुसियों उसका तीसरा अध्याय और 21 पद। माँ बाप की ये ज़िम्मेदारी पड़ती है कि हम बच्चे को शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से और आत्मिक रूप से उनकी देखभाल करें। मैं थोड़ा सा समय यहाँ पर लूँगा कि किस प्रकार से हम अपने बच्चों को प्रभु के शिक्षा में और दूसरी बातों में आगे बढ़ा सकते हैं। किसी ने कहा है कि बच्चे कांच की गुड़िया हैं, कांच की गुड़िया हैं। अगर हम उनको ठीक से हैंडल नहीं करेंगे और अगर वो गिर गए तो टूट जाएँगे। आप समझ गए ना मेरा कहने का मतलब? माँ बाप की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ज़िम्मेदारी होती है कि हम अपने बच्चों को बड़े प्यार से, बड़े सहला करके, प्रेम के साथ उनके, उनसे डील करें, उनके साथ संबंध रखें, उनको सिखाएँ, चिताएँ और डिसिप्लिन भी करें। ये सब बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम अपने बच्चों को प्यार करते हैं, है ना? और इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को परमेश्वर के वचन के द्वारा शिक्षा दें। आप मुझे बताइए, जब हमारे बच्चे आते हैं हमारे जीवन में, हम कितना उसका शारीरिक रूप से देखभाल करते हैं ना, भौतिक रूप से। अच्छा कपड़ा देते हैं, बहुत अच्छी बात है, अच्छा खाना देते हैं। माँ बाप चाहे वो खाना ना खाएँ, लेकिन वो अपने बच्चों को ज़रूर वो खाना देंगे जो उसके लिए पौष्टिक है, एक पौष्टिक आहार, है ना। माँ शायद आधा पेट भूखा रह जाए, लेकिन अपने बच्चों को ज़रूर वो अच्छा खाना देती हैं। क्यों? ये प्रेम है, शारीरिक रूप से माँ बाप का प्रेम है बच्चों के प्रति, और अच्छी बात है ये। जब बच्चे बड़े होते हैं तो हम चाहते हैं कि वो अच्छे से अच्छे स्कूल में जाएँ, बहुत खुशी की बात है। हम चाहते हैं कि वो अच्छा से अच्छा औहदा प्राप्त करें, कमाने का जरिया, है ना। ये सब बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या आत्मिक रीति से भी ऐसे ही हम व्यवहार करते हैं? क्या आपको अपने बच्चों के लिए आत्मिकता के बारे में कोई चिंता है? जिस प्रकार हम भौतिक रूप से उनकी चिंता करते हैं, उनको अच्छे से अच्छी चीज़ें देते हैं, क्या आत्मिक रूप में अनंत जीवन के लिए भी हम उनको बढ़ाते हैं? ये प्रश्न है दोस्तों। आजकल कई ऐसे विश्वासी हैं जो अपने कमाने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं और बच्चों को भूल जाते हैं, बच्चों को किसी के यहाँ सौंप देते हैं, नाना नानी, दादा दादी या किसी को अपने घर में रख लिया, भाई तुम बच्चे को देखो, हम कमाने निकल गए। मुझे एक शेर याद आ रहा है, कमाने की भूख लगी, दौलत की भूख लगी तो हम कमाने निकल गए। जब कमाया, जब हम कमाने निकले तो रिश्ते हमारे हाथ से निकल गए। जब फुर्सत पड़ी कि हम बच्चों के साथ समय बिताएँ, तो जब हम बच्चों के साथ रहे तो पता पड़ा कि बच्चे कमाने निकल गए। यही होता है दोस्तों, हम पैसों की इतनी भूख रहती है कि कभी-कभी हम अपने बच्चों को भूल जाते हैं, उनको हम वो शिक्षा नहीं दे पाते हैं। जी हाँ, पैसा अनंत जीवन नहीं ला सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है शारीरिक भौतिक चीज़ों के साथ-साथ हम अपने बच्चों को परमेश्वर के वचन में, परमेश्वर के प्रेम में, परमेश्वर की शिक्षा में आगे बढ़ाएँ। और यही मतलब है यहाँ पर जो मैंने आपके सामने रखा है, इफिसियों का छह चार, हे बच्चे वालों अपने बच्चों को रिस न दिलाओ, परंतु प्रभु की शिक्षा और चेतावनी देते हुए उनका पालन पोषण करो। जी हाँ, ये बात हम यहाँ पर देखते हैं। आ, मैं आपके लिए पढ़ूंगा व्यवस्था विवरण उसका छठवां अध्याय, व्यवस्था विवरण और उसका छठवां अध्याय और उसके कुछ पदों को जो शुरू में दिया गया, बहुत अच्छा आ, पद है यहाँ पर, मैं आ, आपके सामने पढ़ूंगा चार पद से सुनिए। वो इज़राइलियों से बोल रहा है और वो हमसे भी बात कर रहा है। हे इज़राइल सुन, यहोवा हमारा परमेश्वर है, यहोवा एक ही है। तू अपने परमेश्वर यहोवा से अपने सारे मन और सारे जीव और सारे शक्ति के साथ प्रेम रखना, और ये आज्ञाएं जो मैं आज तुझको सुनाता हूं वे तेरे मन में बनी रहें, और तू इन्हें अपने बाल बच्चों को समझा कर सिखाया करना, और घर में बैठे और मार्ग पर चलते, लेटते, उठते, बैठते इनकी चर्चा किया करना। सुनिए साहब, आपके बच्चों के लिए ये परमेश्वर का वचन इंस्ट्रक्शन दे रहा है कि हम किस प्रकार से परमेश्वर का वचन उनके दिल और दिमाग में भरे, और इन्हें अपने हाथ पर निशानी करके बांधना, और ये तेरी आंखों के बीच बीच टीके का काम करें, और इन्हें अपने चौखट के घर के बाजुओं और फाटकों पर लिखना, तब परमेश्वर यहोवा तुम्हें आशीष देगा। कितना साफ लिखा हुआ है, बहुत साफ रीति से यहां पर हम देखते हैं परमेश्वर के वचन में कि हम अपने बच्चों को किस प्रकार से बढ़ाएं हर बात में, लेकिन सबसे ज़्यादा परमेश्वर के साथ परमेश्वर का वचन उनको हम दें। अब मैं आपको बताऊं, जैसे कब आप ये शिक्षा दे सकते हैं, मैं आपको बताना मांगता हूं। जब आपको पता पड़ता है कि आप बाप बनने वाले हैं या आपकी पत्नी माँ बनने वाली है, तब से आप जो माँ के गर्भ में जो फल है, तब से आप प्रार्थना कर सकते हैं वो जो बच्चा आपकी पत्नी के गर्भ में है, प्रभु इस बच्चे को मैं तेरे हाथ में सौंपता हूँ, तेरे हाथ में सौंपती हूँ, और इसको तू अभिषेक कर। पत्नी को चाहिए कि परमेश्वर का वचन याद करे, परमेश्वर के वचन को पढ़े, मनन करे, क्योंकि जो वो सोचती है, जो वो करेगी, वो उस कोर्ट के द्वारा जिससे बच्चा बंधा हुआ है, है, वो उसके दिमाग तक पहुंचेगा। और नौ महीने जब माँ के गर्भ में वो बच्चा है, जैसी वो पत्नी करती है, आपकी पत्नी जैसे वो सोचती है, करती है, परमेश्वर के वचन को अपने दिमाग में डालती, वो सब बच्चे के दिमाग में जाता है। और इस तरह से हम देखते हैं वो बच्चा आधा ट्रेंड ऑलरेडी हो गया दुनिया में आने से पहले। और जब वो दुनिया में आता है तब आप दूसरा आधा पूरा कर सकते हैं, उसको परमेश्वर का वचन सुना सकते हैं, परमेश्वर के वचन को उसको उसको इनकरेज कर सकते हैं। बेटा बेटी याद करो परमेश्वर का वचन, परमेश्वर का वचन मनन करो। अपने घर के चौखटों में, दीवालों में, अपने घर के अंदर परमेश्वर का वचन लिखिए, ताकि जब बच्चा पूछे पापा ये क्या लिखा हुआ है, मम्मी इसका मतलब क्या है, तो आप बताइए कि ये परमेश्वर के वचन है, ये आप हमसे हमसे प्यार करता है, मैं प्यार करता हूँ, तुम्हें भी प्यार करना है। यीशु मसीह ने अपनी जान दे दी क्रूस पर। और इस तरह की बातें आप लिखिए। उल्टे सीधे कैलेंडर मत लगाइए, आजकल बहुत उल्टे सीधे कैलेंडर आ रहे हैं। मसीही कैलेंडर लगाइए, मसीही वचन लिखिए दीवालों पर, दरवाजों पर। जी हाँ, जब लोग देखते हैं, पढ़ते हैं, विशेष करके आपके बच्चे, तो आप इस तरह से बच्चों को आप बढ़ा, बढ़ा सकते हैं परमेश्वर के वचन के द्वारा। माँ बाप, आप भी परमेश्वर के वचन आ, उस बच्चे के साथ याद करिए, मनन करिए। हमने ऐसे ही किया, मेरी बेटी को हमने ऐसे ही बढ़ाया और हमें बड़ी खुशी है कि आज वो परमेश्वर की सेवा में लगी है। जी हाँ, वही मैं आपको बता रहा हूँ जो मैंने सीखा है। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, हमारा घर एक परमेश्वर का घर है। मैं ये बोलता हूँ, कभी बोलते ना छोटा परिवार सुखी परिवार, ये गलत है। छोटा परिवार सुखी परिवार नहीं हो सकता है। कौन सा परिवार सुखी? मसीही परिवार सुखी परिवार। आमेन, आमेन। जी हाँ, जहां प्रभु यीशु मसीह हमारा बॉस है, प्रभु यीशु मसीह हमारे परिवार का मुखिया है। उसका प्रेम पति के द्वारा, पिता के द्वारा, पत्नी के द्वारा, माता के द्वारा बच्चों तक पहुंचता, और यही कलीसिया बन जाती है। यही माँ बाप और बच्चे कलीसिया में सम्मिलित होकर के चर्च में आगे बढ़ते हैं। सो मेरे दोस्तों, हम परमेश्वर का वचन अपने बच्चों को सिखाएँ, उन्हें सिखाएँ कि बेटा किस प्रकार से आ, हम परमेश्वर की आराधना करते हैं। मेरी बेटी छः साल में प्रभु को यीशु मसीह को ग्रहण किया, बारह साल की उम्र में उसने बपतिस्मा लिया। कितनी खुशी की बात है। अरे साहब, अगर किसी माँ बाप का धन्य अगर धन अगर है तो उनके बच्चे जो प्रभु यीशु मसीह की राह पर चल रहे हैं। कितनी अच्छी बात है। धन तो आता है, चला जाता है, लेकिन अनंत जीवन जो प्रभु यीशु मसीह में आता है, अरे साहब, वो अनंत समय तक हमारे साथ रहेगा। धन्य है वो परिवार जहाँ पर माँ बाप और बच्चे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। ये नहीं कि पति अलग, पत्नी अलग, बच्चे अलग, घर में साहब हाहाकार हो गया है। बहुत दुख की बात है। इसीलिए मैं आपसे विनती करता हूँ मेरे दोस्तों कि हम अपने परिवार को मसीही शिक्षा में आगे बढ़ाएँ। और लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में कि अपने बच्चों को बताएँ कि बेटा मम्मी डैडी का कहना मानो, है ना, उसको सिखाना है, वो तभी तो वो करेगा, नहीं तो वो गलत बातें सीखेगा। एक बात और मैं आपसे बताना माँगता हूँ, आजकल मीडिया का ज़माना है। अब आप हम लोग क्या करते हैं, अपने बच्चों को मोबाइल दे देते हैं, छोटे छोटे बच्चे, छः सात साल, आठ साल, नौ साल, और वो क्या करते हैं, मोबाइल से खेलते हैं, क्या गेम्स ये वो, आपको पता है मोबाइल से बच्चों का दिमाग अच्छा नहीं रहता जनरली जो रिसर्चर्स है बताते हैं, क्योंकि उससे ब्लू रेज निकलती हैं जो बच्चों के नन्हे आंखों के लिए ठीक नहीं है। जी हाँ, और गेम्स भी कभी-कभी उल्टे सीधे आने लगे हैं। मैं ये आपसे विनती करूँगा मेरे दोस्तों, आप बच्चों को मोबाइल नहीं दीजिए। हाँ, अगर कुछ बात किसी दोस्त से करना है, वो बच्चा अगर 10-11 साल का बड़ा है तो मोबाइल दीजिए, बात करिए अपने दोस्तों से, फिर वापस ले लीजिए। मैं तो यही कहूँगा। वो तो बहुत दुख की बात पड़ता है, कभी-कभी बच्चे, माँ बाप अपने बच्चों के लिए बोलते देखिए हमारा बच्चा तो मोबाइल भी जानता है, हमारा बच्चा देखो रिमोट से टीवी ऑपरेट करता है। ये खुशी की बात नहीं, ये दुख की बात है। क्या आपका बच्चा परमेश्वर का गीत जानता है? क्या आपका बच्चा परमेश्वर का वचन जानता है? या नाच गाने में, म्यूजिक में आ, ये सब एक्सपर्ट है? मेरे दोस्तों, मैं पूरे आ, भय के साथ और पूरे बर्डन के साथ मैं बता रहा हूँ, आजकल हमारे विश्वासियों के बच्चे इधर उधर बिखरे पड़े हैं, और इसीलिए मैं विनती करता हूँ कि इन बातों पर आप ध्यान दीजिए।
आप अपने बच्चों के लिए मॉडल बनिए। इस प्रकार से परमेश्वर का वचन सिखाइए, अपने बच्चों के लिए मॉडल बनिए, नमूना बनिए, आदर्श बनिए। आप अपनी पत्नी से बात कैसे करते हैं? आप अपने पति से बात कैसे करते हैं? बच्चा सब सुन रहा है। हम सोचते हैं कि बच्चा तो खेल रहा है, वो नहीं सुनेगा। अरे साहब, वो सब सुन रहा है, उसके दिमाग में सब जा बात जा रही है, और वही बात वही बात बाहर जाकर के खेल में वो करेगा, अपने दोस्तों से लड़ाई करेगा, क्योंकि घर में क्या हो रहा है? लड़ाई चल रही है, मन मुटाव है। इसीलिए आपको मॉडल बनने की जरूरत है। पति अपने पत्नी से प्रेम से बात करे, है ना, आ, सहनशीलता के साथ बात करे। पत्नी अपने पति से बड़े प्रेम से बात करे, है ना। वो बात अलग होती है। मैं नहीं बोल रहा हूं कि एक परफेक्ट पति पत्नी होते, नहीं, होता है बीच में टकराव होता है, मनमुटाव होता है, लेकिन इसको ज़्यादा देर आप ना रखें, क्योंकि आपके बच्चे आपको देख रहे हैं और जो आ, जो वो देखेंगे वही बाहर करेंगे, और जब बड़े होंगे वैसे ही करेंगे। <laughs> मुझे याद है कि एक कहानी इस प्रकार से है। एक बच्चे ने पेंसिल चुरा करके घर ले आया और उसने कहा, मम्मी मम्मी देखो, मैंने ये पेंसिल चुरा के लाया, देखो एक कितनी अच्छी बात है। माँ को गुस्सा आया, उसने दे उसको लेफ्ट राइट खूब पिटाई की। बच्चा रोने लगा। इतने में उसका बाप आया घर और बोला, अरे क्या हो गया भाई? अरे देखिए आपका बेटा चोर बन रहा है, पेंसिल चुरा के लाया। तो बाप क्या बोलता है बच्चे से, अरे अरे बेटा, तेरे को अगर पेंसिल की जरूरत थी तो स्कूल से क्यों चुरा के लाया? अरे मैं अपने ऑफिस से दस पेंसिल तेरे लिए ला सकता था। <laughs> शायद आप हंस रहे होंगे इसमें। अब देखिए, ये ये पिता अपने ऑफिस से दस पेंसिल चुरा करके लाएगा। ये क्या मॉडल है? ये ये नमूना नहीं। वही बच्चा जब ये सुनता है तो आगे उसके लिए क्या अच्छी बात नहीं होगी। आपको और मुझको हर बात में मॉडल बनना है अपने बच्चों के प्रति, और तब वो जो सी देखते हैं, सीखते हैं, बाहर वही बात करते हैं। सो हम देखते हैं बच्चे जो है इस प्रकार से हम अपने बच्चों को सिखाएं और डिसिप्लिन भी करें। इब्रानियों के पत्री में लिखा हुआ है, परमेश्वर जो जिससे प्यार करता है उसको क्या करता है? ताड़ना देता है। आप अपने बच्चों को डिसिप्लिन भी करिए। लिखा हुआ है नीति वचन, और उसका मैं आपके सामने पढ़ूंगा, नीति वचन और उसका बाईसवां अध्याय, नीति वचन उसका बाईस अध्याय और मेरे ख्याल में छठवां पद। लड़के को शिक्षा उसी मार्ग की दे जिसमें उसको चलना चाहिए, और वह बुढ़ापे में भी उससे नहीं हटेगा। अपने बच्चों को वही शिक्षा दे जो अनंत जीवन के लिए क्या होगा? लाभदायक होगा। बच्चा आपके, आपको बहुत धन्यवाद देगा। हाँ मेरी बेटी मुझे बहुत धन्यवाद देती, पापा थोड़ा सा आपने जरा ज़्यादा ज़्यादा पिटाई कर ली, लेकिन अच्छी बात है, मैं आज परमेश्वर की साथ सेवा कर रही हूँ, अपने परिवार में खुश हूँ। है ना? पिटाई का मतलब ही नहीं, दे दनादन नहीं। आप अपने बच्चों को समझाइए, कई बार समझाइए, नहीं मानता है, बच्चा ही है तो थोड़ा सा छड़ी लगाने की ज़रूरत भी पड़ती है, क्योंकि जो छड़ी उसको आप लगाएँगे वो बाद में याद रखेगा, याद रखेगी और उससे आप आ, सिखा सकते हैं। और इस प्रकार से जब आप उसको डिसिप्लिन करते हैं आ, अपने आ, अपने प्रेम में, आ, थोड़ा सा हर्ट ज़रूर होता है, दुख होता है। कभी-कभी जब मैं अपनी बेटी को डिसिप्लिन करता था मुझे ज़्यादा दुख होता था, बेटा दुख मुझे हो रहा है लेकिन मैं तुमसे प्यार करता हूँ। उसी प्रकार से हम अपने बच्चों को डिसिप्लिन करें, उनकी हर जो ज़रूरत है उनको पूरा करें, लेकिन हर डिज़ायर को या इच्छाओं को कि नहीं बाबा मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, नहीं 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 नहीं, जो तो बेटा जो तुम्हारी ज़रूरत है वो हम देंगे और अच्छी से अच्छी ज़रूरत पूरा करेंगे, लेकिन हर डिज़ायर को पूरा नहीं कर सकते, क्योंकि हमें अपने बच्चों के लिए क्या बनना है? आदर्श बनना है। जी हाँ, तो हम देखते हैं उसको हम प्रभु के प्रेम में बढ़ें। एक समय आएगा वो बच्चा प्रभु को ग्रहण करेगा और बपतिस्मा ले, और कितना अच्छा ये बात होगी जब पति पत्नी माँ बाप और बच्चे मसीह के प्रेम में आगे बढ़ रहे हैं, अच्छी शिक्षा पा रहे हैं। और आपको पता है परमेश्वर बुद्धि देगा उस बच, उन बच्चों को और आ, पढ़ने लिखने में सहायता करेगा। लिखा हुआ है, अगर आप परमेश्वर का वचन जब उसको देंगे तो परमेश्वर उन्हें बुद्धि देगा पढ़ने लिखने में और वो फर्स्ट आएँगे। ऐसे कई गवाहियाँ हैं मसीही बच्चियों की जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दिया, परमेश्वर का वचन मनन करते हैं, याद करते हैं और अपने क्लास में फर्स्ट आते हैं, क्योंकि परमेश्वर की, परमेश्वर के बच्चे हैं ना वो। परमेश्वर बुद्धि देता है उनको और वो अच्छे बनते हैं। शारीरिक रूप से भी वो अच्छे रहते हैं, आत्मिक रूप से भी बढ़ते हैं और मानसिक रूप से भी वो आगे बढ़ते चले जाते हैं। लिखा हुआ है, मैं आपके सामने पढ़ूँगा भजन संहिता उसका पहला अध्याय और उसके पहले पद में यहाँ लिखा हुआ है, धन्य है, क्या ही धन्य वह पुरुष जो दुष्टि, दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता और न पापियों के मार्ग में खड़ा होता और न ठट्ठा करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु वह तो यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता है और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान करता रहता है। वह उस वृक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी ऋतु में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं, इसलिए जो कुछ वह पुरुष करे वह सफल होता है। देखिए यहाँ परमेश्वर का प्रॉमिस है, प्रतिज्ञा है पति पत्नी के लिए, बच्चों के लिए, माँ बाप के लिए, बच्चों के लिए, कि अगर आप परमेश्वर के वचन में बने रहेंगे, परमेश्वर का वचन अपने बच्चों को सिखाएँगे, उनको प्रभु के पास लाएँगे, आप एक दूसरे के प्रेम में, पति पत्नी एक दूसरे के प्रेम में, माँ बाप, पेरेंट्स जो है, माँ बाप बच्चों के प्रेम में जकड़े रहेंगे, वो मसीही परिवार सुखी परिवार। मेरे मित्रों, आशा है कि आप थोड़ा सा चुनौती भरा मैसेज आपको मिला होगा, और अगर आप ऐसा कर रहे हैं बड़ी खुशी की बात है। परमेश्वर आपको आशीष दे। अगर आप कोई देखते हैं दूसरा व्यक्ति उसके ऐसा जीवन नहीं है, आप उनके साथ भी शेयर करें ताकि वे भी अपने मसीह जीवन में, विशेष करके अपने मसीह परिवार में उन्नति पा सके, जिसका पूरा करता धरता हमारा प्रभु परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के द्वारा आगे बढ़ता रहे। आमीन।